खाना बनाने की एडवान्स मशीनें जिनें बड़े लेवल पर हाई प्रोड़क्टिविटी और ज्यादा बड़ी प्रोसेसिंग में यूज किया जाता है उनी में से पांच मशीनें जिनें देखने के बाद आप इनके यकीनन दिवाने बन जाएंगे अननास के छिलके उतारने में ज्यादा मुश्किल होती है अपेक्षा दूसरे फलों के इने प्रोफेशनल द्वारा ही सही ढंग से छिला जा सकता है पर क्रोने फूड प्रोसेसिंग कमपनी ने पाइन एपल जूस इंडरस्ट्री के लिए ये एक ऐसी मशीन बनाई जिसकी मदद से हाईजिनिक तरीके से अननास को बिना वेस्ट किये छिलके से बाहर निकाला जा सकता है ना सिर्फ पाइनेपल ही बलकी तर्बूज, खर्बूज, कद्दू, गोल फलो, सबजियों को भी AMS 220 नाम की ये मशीन स्मूदली छील सकती है फ्लेक्सिबिलिटी के साथ इस मशीन के जरीए मीर्ट के टुकडे को बारीक पीसेज में काटने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है जो एक ही बार में 24 पीसेज स्लाइस करती है ट्रीफ ट्विस्टर के ब्लेड साइस के मताबिक चेंज या कस्तमाइज भी किये जा सकते है और तो और इसकी मदद से मीर्ट को इतने बारीक टुकडों में तेजी से अलग-अलग डिजाइन में कनवर्ट किया जा सकता है जिसे यदी कोई मजदूर या कसाई हाथ से करने बैठे तो उसे कई घंटे लग जाएंगे परन्तु इस मशीन के होने से बिलकुल प्रोफेशनल कटिंग मिलती है कम से कम समय के अंदर अभी तक तो हमने यही सुना है कि खाने वाली चीजों पर वैक्स चड़ा होना सही नहीं है अगर सेब पर वैक्स चड़ा हो तो उसे खाना हमारे स्वास्ते के लिए ठीक नहीं पर मेरे दोस्त अमेरिका के क्या कहने यहां इसी कमपनी में सेबो पर वैक्स चड़ाने का काम ही किया जाता है और यहां की गौर्मेंट को भी इससे कोई आपतिने आप जानना चाहेंगे ऐसा क्यों और कैसे किया जाता है एपल को गार्डन से लाने के बाद सबसे पहले सभी सेबो को क्लोरीन वाले पानी से धोया जाता है ताकि सेब अच्छी तरह से क्लीन हो जाएं इसके बाद वैक्स के लिक्विट से इन सेबो को नहलाया जाता है ताकि सभी एपल्स पर वैक्स अच्छी तरह से चिपक जाए इ इसके बाद सेब चमकदार, स्वादिस और शांदार दिखने लगते हैं। असल में सेबू पर वैक्स चड़ाने की वज़ए है। इन सेबू को टाइम बीतने के साथ हराब होने से बचाना। जिससे ये सेब जादा समय तक सही कंडीशन में मिलते हैं। नमबर फॉर, मश्रूम हारवेस्टिंग मशीन। क्या आपने मश्रूम का स्वाद लिया हैं। फिर तो आपको पता ही होगा, मश्रूम की सबजी इतनी ज्यादा लजीज होती है। मश्रूम उगाना बाकी सबजियों के मुकाबले आसान है। यहां इस फैक्τοरी में, अलग-अलग चेंबर पर मश्रूम की खेती की जाती है। चेंबर में मश्रूम को उगाने के पीछे एक खास वज़ा होती है। असल में इस चेंबर के साद एक मशीन अटैچ होती है। जब ये मश्रूम अच्छी तरह से उग जाते हैं इसी मशीन की मदद से काट कर इन्हें अलग कर दिया जाता है इसकी स्पीड लाजवाब होती है जो कुछ ही मिम्टों में पूरे चेंबर के मश्रूम साफधानी से काटते हुए साइड में लगी कन्वेयर बेल्ट पर गिरात चलती है ये इतनी साफधानी से मश्रूम कटिंग करती है कि पके मश्रूम की जड़ को बिना नुपसान पहुचाए ही उन्हें काटती है ताकि मश्रूम दोबारा से बढ़ सकें इस मशीन को बेकरी इंडस्ट्री, होटेल्स, रेस्टोरेंट में यूज करने के लिए बनाया गया इसमें आटे, मैदे, बेसन मिक्स करने की तकनीक के साथ साथ उन्हें गोल आकार में काटने की भी शमता रखी गई है एक गोल रोलर जिसमें गोल आकार खांचे बने होते ह पीछे से जब आटा इसमें आता है तब यह उसे गोल शेप देकर बाहर कनवेयर बेल्ट पर छोड़ देता है ये प्रोफेक्शन के लिहास से बिल्कुल करेक्ट है साथ ही कम समय में ज़्यादा प्रोटक्टिविटी भी देती है ऐसे ही और शांदार मशीने देखने के लिए बने रहे हमारे साथ मिनी माइंड एसडी पर सब्सक्राइब कर हमें अपना प्यार और सपोर्ट करें ताकि हम आपको और ऐसे ही मशीने दिखाते रहें आज के लिए ठैंक्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में